नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंशन ओडिनीटर विश्वेंद्र सिंग चोहा ने बताया कि मरीजों को काफी परिशानी हो रही है मरीज आगरा जैपोच जा रहे हैं तरह मास्ते 25-300 केसिज होते हैं जो मुख्यमंट्रि आईश्मान आरोग ये योजना कहता है डियलसेश किया जाता है पियमो सरश्री समरवीर जी नै बताई कि अब dialysis की सुविधा नया हॉष्पिटल में मिलेगी अस्पतार में dialysis की निशल की सुविधा चल रही है राश्टिय स्वास मिशन की तय hours अचार यत डालस सेंटर में अब dialysis के लिए अन्न जिलों में नहीं जाना पडेगा राश्टिय स्वास मिशन और आस्क संजीवनी प्राइविट लिमिटेड के स्ट्रेक्ट प्रयास से निशुल के डालेसे सेवा उप्लब्द करवाई जा रही है समन्वयक विश्विंद्र सिंग चोहान ने बताया कि राश्टियर स्वास मिशन और आज संजीवनी प्राइवेट लिमिटेड समन्वयक विश्विंद्र सिंग चोहान ने बताया कि डालेसेस और लोगों को निशुल को पलब्द कराए जाएगी कि जसमें BPL, State, BPL, मुख्यमंट्री, आईश्मा नारों के योजना, Senior Citizen, दिव्यांग, फीमेल मरीजों को ये निशुल को सविधा मिलेगी, विश्विंदर सिंग ने बताया कि मरीजों का पहले रजिस्टेशन किया जाएगा, उसके बाद निर्धारित तिथी तैकी जाकर अपने सूशना दी जाएगी, फिर उने बुलवा का डालीसिस किया जाएगा, मरीजों के लिए 977-2721-232, मुबाइल नमबर उपलब्थ है, अपको अच्छा लग रहा है आपको, कोई चार्ज लग रहा है आपका, फिर यह अप डालीसिस है यह, इसी परकार का कोई चार्ज नहीं है, और जो दूर दराज जो पैसेंट जा रहे हैं, उनको क्या कहना चाहरे है आप, कि यही डालीसिस ले, भी यह तिने बेढ़ रही है, जोलबबब्स जा वह अजनर दोलबब से लोग, अच्छा लगता है आपको, आज लग रहा है ना, प्रखना परकाएक।